आज हम केवीके साहेबगंज में हैं और हमारे साथ हैं यहाँ के कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर वी के मेहता जी, जिनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कि सरसों एवं तोरैया की उन्नत किस्में कौन-कौन सी होती हैं और इसका वैज्ञानिक ढंग से हमारे किसान भाई किस प्रकार से खेती कर सकते हैं।
यहाँ पर जो है झारखंड में करीब 76 परसेंट जो है अपलैंड है, जहाँ पर कि तोरिया और सरसों की खेती की प्रबल संभावना है। जहाँ तक आपने पूछा वैरायटी के संबंध में, तो जो हमारा तोरिया का वैरायटी है वो है टी एल सेवनटीन, जो कि पंजाब का डेवलप किया हुआ है और 2017 की ये रिलीज्ड वैरायटी है। ये सारे ज़मीन चाहे सिंचित हो असिंचित हो उसके लिए उपयुक्त है। दूसरा जो वैरायटी है हमारा तोरिया का वो है आपको पंत हिल तोरिया वन, ये उत्तराखंड की वैरायटी है, ये भी 2017 की रिलीज्ड वैरायटी है। दूसरा जो है हमारा है भूरे किस्म का सरसों। भूरे किस्म के सरसों में है शालीमार टू और शालीमार थ्री। शालीमार टू जो है 2019 की रिलीज वैरायटी है और ये असिंचित क्षेत्र के लिए उपयुक्त है, और शालीमार टू भी जो है 2020 की वैरायटी है, रिलीज की वैरायटी है, और इसका भी जो है ये असिंचित क्षेत्र के लिए है, जो कि हमारे झारखंड के लिए बहुत ही बढ़िया है। तीसरा जो हमारा आता है होता है पीला सरसों। जो हमारा पीला सरसों की वैरायटी है वो है पंत श्वेता और पंत गिरजा। इसमें ऑयल कंटेंट 45 परसेंट है और ये भी जो है असिंचित क्षेत्र के लिए है, जो कि झारखंड के लिए बहुत ही बेहतर है। तो ये हुई हमारी सारी वैरायटियाँ, और भी वैरायटीज हैं, लेकिन जो मैंने वैरायटी का नाम लिया ये विगत पिछले पाँच वर्ष के अंदर रिलीज हुई है, जिसका मैंने अभी जिक्र किया है। अब मैं बात करता हूँ आगे कि जो हमारा ये झारखंड है, अथी झारखंड है, इसमें हम खेती करें इसकी कैसे, ये जो कैसे करें। तो यहाँ पर हम क्या बात करते हैं, सबसे पहले मिट्टी की बात आती है। तो पूरे झारखंड में जैसा कि हम सभी जानते हैं, इसके लिए यह तो उपयुक्त मिट्टी जो है सरसों और तोरिया के लिए जो है बलुई दोमट मिट्टी सबसे उपयुक्त माना गया है। लेकिन झारखंड में जैसा कि हमको सबको पता है, पूरे झारखंड की जो मिट्टी है वो अम्लीय मिट्टी है। अम्लीय मिट्टी में तेलहनी फसल का जो है खेती करना बड़ा ही डिफ़िकल्ट टास्क है, बहुत ही मुश्किल है। तो इस केस में हम लोग क्या करते हैं कि जितना भी हमारा ज़मीन है झारखंड का, जब हम खेती करना चाहेंगे दलहनी फसल का, तो सबसे पहले हम जो है मिट्टी में डोलोमाइट या चूना का प्रयोग करेंगे। इसका प्रयोग हम कैसे करेंगे, तो चार क्विंटल प्रति एकड़ के हैं या दस क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से ठीक बीज बोने के पहले और उर्वरक डालने के पहले हम सबसे पहले इसको डाल दें, तब हम इसकी खेती कर सकते हैं। तब जो है हमको है अनुकूल जो है उत्पादकता प्राप्त होगा खेतों से। दूसरा जो हमारा है, जैसे हमारा झारखंड का साहेबगंज जिला है, यहाँ की जो मिट्टी है ये क्षारीय मिट्टी है। अगर इसमें हमारे किसान खेती करना चाहते हैं सरसों का, तो क्षारीय मिट्टी में हमको जिप्सम का प्रयोग करना पड़ेगा। जिप्सम का प्रयोग भी इसी तरह से हम करेंगे, चार क्विंटल प्रति एकड़ के दर से या दस क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से डालेंगे, फिर हम वहाँ पर जो है सरसों का खेती उस पर करेंगे। अब है प्रश्न कि जब हम इसकी खेती करते हैं तो बीज दर क्या होगा। मोटा मोटी बीज दर जो है वैरायटी के अनुसार ये वेरी करता है। हम छः से आठ क्विंटल प्रति हेक्टेयर इसका बीज दर रखते हैं खेती के लिए। और अब है लगाने का समय, जो समय होता है लगाने का, अभी तोरिया का जो समय अभी समय चल रहा है पंद्रह सितंबर से लेकर के पंद्रह अक्टूबर तक हम तोरिया खूब मज़े से लगा सकते हैं। लेकिन और भी हमको जैसे सरसों खेती करना है तो इसको हम लोग मोटा मोटी पंद्रह अक्टूबर से लेकर के पंद्रह नवंबर तक या हम लोग पूरा पूरी नवंबर तक भी इसका खेती कर सकते हैं।